जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे वीडियो में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों परिवारों में जरूर शेयर करें। श्री कृष्ण के मन में ये विचार चल रहा था कि मेरे यहाँ एक पुत्र का जन्म हो और वह ऐसा पुत्र हो जिस पर मुझे गर्व हो। वे संतान प्राप्ति की कामना लेकर श्री कृष्ण हिमालय पर्वत पर पहुँचे। वहाँ ऋषि उपमन्यु रहते थे। उपमन्यु मुनि श्री कृष्ण के लिए गुरु समान ही थे। जब श्री कृष्ण ने उपमन्यु जी को अपनी इच्छा बताई तो उपमन्यु ने कहा कि आप शिव जी की भक्ति करें। उपमन्यु जी की बात मानकर श्री कृष्ण ने शिव जी की भक्ति करना शुरू कर दिया। उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर शिव जी और माता पार्वती प्रकट हुए। शिव जी ने श्री कृष्ण से पूछा, बताइए आप क्या वरदान चाहते हैं? श्री कृष्ण बोले, मुझे श्रेष्ठ संतान चाहिए। शिव जी ने कहा, आपके यहाँ सांब नाम का पुत्र होगा। श्री कृष्ण ने सोचा कि यहाँ माता पार्वती भी खड़ी हैं, तो मुझे इन्हें भी प्रणाम करना चाहिए। उन्होंने देवी को प्रणाम किया तो देवी बहुत प्रसन्न हुई। देवी ने सोचा कि इन्होंने केवल शिव जी को ही नहीं, मुझे भी मान दिया है। देवी ने कहा, कृष्ण बताओ आप क्या चाहते हो? श्री कृष्ण ने देवी से आठ बातें मांगी। ब्राह्मणों के लिए मेरे मन में सम्मान हो, सदैव माता-पिता को संतुष्ट रखूं, सभी प्राणियों के लिए मेरे हृदय में प्रेम हो, मेरे बच्चे हमेशा श्रेष्ठ रहें, यज्ञ आदि करके मैं पूरे वातावरण को दिव्य रखूं, साधु संतों का सम्मान करूं, मेरे भाई बंधुओं से मेरा प्रेम बना रहे और मैं अपने परिवार में सदा संतुष्ट रहूं। ये आठ बातें पार्वती जी ने प्रसन्न होकर कृष्ण जी को दी। अर्थात इसका सार यह कहता है कि व्यक्ति को अपने परिवार के लिए हमेशा अच्छे-अच्छे काम करते रहना चाहिए। अपने परिवार की प्रगति के लिए जहां से भी कुछ मिले, अगर वह शुभ है, पवित्र और सही है तो उसे परिवार तक पहुंचाना चाहिए। पारिवारिक जीवन में भी अनुशासित जीवन शैली होनी चाहिए।